राहुल गांधी जी को सबसे ज़्यादा भेह लगता है। मुझे रखता है कि राहुल जी को कुछ पता नहीं है। उनके पास कुछ परची मास्टर हैं जो परची लिखके उन्हें दे देते हैं वो उनको बोल देते हैं। कि जितने भी परची मास्टर हैं इन्होंने राहूल गांधी जी को बरबाद कर दिया है इन्हें समझना चाहिए कि राहूल गांधी जी तारक महता के चश्मा जैसे सीरियल में बोलने नहीं जा रहे हैं देश की संसद में बोलने जा रहे हैं अबुल गांधी जी को सबसे ज्यादा भेह लगता है और उन्हें इतना भेह लगता है कि वो देश के प्रधानमंत्री को रोज सुभा उठकर के बिना मूँ धोए पानी पीपी के कोशते हैं फिर संसद में कोशते हैं सडक पे कोशते हैं गर में कोशते हैं पबिलिक मीटिंग में कोशते हैं फिर भी कहते हैं भेह लगता है देश में भेह है तो मुझे रखता है कि राहुल जी को कुछ पता नहीं है उनके पास कुछ पर्ची मास्टर हैं जो पर्ची लिखके उन्हें दे देते हैं वो उनको बोल देते हैं इन यह भी परची मास्टर हैं इन्होंने राहूल गांदी जी को बरबाद कर दिया है इन्हें ये समझना चाहिए कि राहूल गांदी जी तारक महता के चश्मा जैसे सीरियल में बोलने नहीं जा रहे हैं देश की संसद में बोलने जा रहे हैं यह भारत की संसद है, यह विमर्ष का इस्तान है, यहां वड़ा सोच समझ के बोलना चाहिए, लोजिकली बोलना चाहिए, राहूल गांदी जो बोलते हैं उसका कोई रेलिवेंट नहीं है, सारे परची मास्टर मिल करके राहूल गांदी जी को बरबात किये जा रहे हैं